हेलो एवरीवन, तो आज हम बात करने वाले हैं मोनोसेफ 1 ग्राम यानी 1000 मिलीग्राम इंजेक्शन के बारे में, जो कि अरिस्टो कंपनी की तरफ से आता है और ये सिफेलोस्पोरिन की थर्ड जनरेशन का एंटीबायोटिक है। तो ये 54 से लेकर 60 रुपये तक का आपको मिल सकता है किसी भी मेडिकल स्टोर पे। तो इसमें एक वायल होती है और इसमें 10 ml का इसका घोल बनाने के लिए वाटर होता है, जिसे डिस्टिल वाटर बोलते हैं। इसे मिला के पेशेंट का IV लगाते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं हम इसके यूसेस के बारे में, किस किस बीमारियों में हम इसे यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि बैक्टीरियल मेनिंजाइटिस है, बैक्टीरियल सेप्टिसीमिया है, गोनेरिया है, UTI infection है, कॉमन ये कार्ड नमूनिया है, बोन जॉइंट इन्फेक्शन है, स्किन सॉफ्ट टिश्यू इन्फेक्शन है, एक्यूट बैक्टीरियल ओटाइटिस यानी कान के जो इन्फेक्शन होता है उसमें भी काम करता है, पेल्विक इन्फ्लेमेटरी डिसीज जो होती है उसमें भी, और एब्डोमेन के जो इन्फेक्शन होते हैं उसमें भी, बैक्टीरिया में भी, ब्रोंकाइटिस में भी यूज़ करते हैं, और bacterial endocarditis, lymph disease, mostly typhoid में भी इसका यूज़ करते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं हम इसके dosage के बारे में। इसकी डोज क्या होती है, डिपेंड करती है इन्फेक्शन पे और उसकी सीवियरिटी पे। मोस्टली टाइफाइड में 3 से लेकर 5 दिन तक इसे सुबह शाम लगाते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं हम इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। इसके क्या क्या साइड इफ़ेक्ट होते हैं, जैसे कि ब्लैक स्टूल, ठंड लगना, पेनफुल पेशाब आना, सिर में दर्द, डायरिया, स्टोमच पेन, डिजीनेस, ये रेयर होता है, एसिडिक कर देता है स्टोमच को, ये भी रेयर साइड इफेक्ट होता है। वीकनेस, कमजोरी भी हो सकती है पेशेंट को, गैस स्टोमच में हो सकती है, ये एक रेयर वो क्या कहते हैं साइड इफ़ेक्ट है। और बात करते हैं ये पेन भी कर सकता है, इससे पेन भी हो सकता है जहाँ इसे लगाते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं हम इसके कंसर्न, मतलब कॉमनली आस्क्ड क्वेश्चन जो होते हैं, क्या क्या पेशेंट को क्या क्या क्वेश्चन होते हैं मोस्टली ये पूछते हैं इसमें। तो ये सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं हम, ये कितना टाइम लेता है इफेक्ट में। ये 3 से 5 दिन में पूरा इंजेक्शन का कोर्स होने पर इफेक्ट दिखाता है। ये इसका कब तक इफेक्ट रहता है, दूसरा क्वेश्चन है ये। तो इसका 24 आवर्स तक इसका इफेक्ट रहता है शरीर पर, और ये अल्कोहल के साथ लिया जा सकता है। इंटरेक्शन अभी इसके अल्कोहल के साथ पता नहीं है क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, मगर डॉक्टर मना करते हैं इसे अल्कोहल के साथ लेने पर। नेक्स्ट बात करते हैं हम ये कि ये हैबिट फॉर्मेटिंग है, यानी हैबिचुअल हो जाता है क्या। तो इसका कोई अभी साइंटिफिक स्टडी नहीं हो पाई है, ना अभी ऐसा कोई पता लगा है, ये हैबिचुअल नहीं होता। अब ये करते हैं, ये क्या प्रेगनेंसी में सेफ़ है? हाँ, ये प्रेगनेंसी में सेफ़ माना गया। नेक्स्ट बात करते हैं हम ब्रेस्ट फीडिंग में क्या हम दे सकते हैं। ये ब्रेस्ट फीडिंग में हम क्या कहते हैं, मोस्टली अवॉइड करते हैं, इससे बेबी को कोई हार्म हो सकता है। नेक्स्ट बात करते हैं हम कभी इसे यूज़ नहीं करना चाहिए, जैसे कि पेशेंट को एलर्जी हो लीडोकेन के साथ, इंजेक्शन के साथ अगर पेशेंट को दिया तो इसे हम यूज़ नहीं करते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं हम इसके mode of action sorry, कैसे ये वर्क करता है। ये जो बैक्टीरिया होता है उसकी सेल वॉल को तोड़ देता है, जिससे कि बैक्टीरिया मर जाता है। ये बैक्टीरियोसाइडल इंजेक्शन होता है। I hope आपको वीडियो पसंद आई है, तो वीडियो पसंद आई है तो लाइक, शेयर और चैनल पर नहीं है तो ऐसी वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।